दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं desh rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर सरकार बनने की अब तैयारियां पूरी हो गई हैं। हरियाणा के जो नई सरकार बननी है भारतीय जनता पार्टी की, 8 तारीख को, 8 अक्टूबर को जो मतगणना में मैंडेट मिला भारतीय जनता पार्टी को, 48 विधायक मिले भारतीय जनता पार्टी को, और इसके साथ साथ 48 के साथ 3 निर्दलीय विधायकों ने भी भारतीय जनता पार्टी को अपना समर्थन का पत्र सौंप दिया। अब 48 सदस्यीय जो विधायक मंडल है भारतीय जनता पार्टी का, उसकी बैठक होगी 16 तारीख को। 17 अक्टूबर को सुबह 10 बजे सेक्टर 5 का जो पंचकुला का मैदान है उसमें शपथ ग्रहण यानी कि ओथ सेरेमनी का सारा कार्यक्रम तय हो चुका है। उससे पहले 16 अक्टूबर को हरियाणा के विधायक दल की बैठक होगी भारतीय जनता पार्टी के, और उस विधायक दल के अंदर जो पर्यवेक्षक रहेंगे वो होंगे देश के गृह मंत्री अमित शाह और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव। कल घोषणा हुई अमित शाह के नाम की कि भारतीय जनता पार्टी की जो विधायक दल की बैठक होगी उस बैठक में केंद्रीय पर्यवेक्षक के रूप में देश के गृह मंत्री अमित भाई शाह और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव मौजूद रहेंगे। जब से अमित भाई शाह का नाम आया केंद्रीय पर्यवेक्षक के रूप में, तब से हरियाणा के अंदर चर्चाओं के बाजार गर्म हैं। तब से चर्चाएं हैं कि अमित शाह को अगर केंद्रीय पर्यवेक्षक लगाया गया तो क्या भारतीय जनता पार्टी हरियाणा के अंदर कुछ बड़ा करने वाली है। दरअसल आपको बताऊं तो भारतीय जनता पार्टी की जो राजनीति है, जो रणनीति है, कुछ अलग किस्म की है। भारतीय जनता पार्टी ने राजनीति के अंदर, चाहे वो हरियाणा की बात हो, चाहे वो मध्य प्रदेश की बात हो, चाहे वो छत्तीसगढ़ और राजस्थान की बात हो, इसके बाद अब चाहे उड़ीसा की बात रही हो, यानी कि तमाम राज्यों में नए प्रयोग किए हैं। हर राज्य के अंदर भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार बनती है तो वहां नए प्रयोग सामने आते हैं। अब 2014 में देखें, जब हरियाणा के मुख्यमंत्री पद की बात चली कि हरियाणा का मुख्यमंत्री कौन, तो हरियाणा के एक वरिष्ठ अधिकारी मुझे बता रहे थे, उनसे बातचीत चल रही थी, बता रहे थे कि अधिकारी वर्ग के अंदर तो एक बात थी कि रामविलास शर्मा, उनके यहाँ सुरक्षा भेजने की बात तक चल पड़ी थी, लेकिन एकाएक परिवर्तन हुआ और नाम आया मनोहर लाल का। मनोहर लाल मुख्यमंत्री हरियाणा के हो गए। 2014 में मुख्यमंत्री हुए, 2019 में मुख्यमंत्री हुए, और फिर जब उनका एकदम से बदलाव हुआ, जब मनोहर लाल को चेंज किया गया, वो भी एकदम से आश्चर्यचकित कर देने वाली घटना थी। 11 मार्च 2024 हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने अपना इस्तीफा दे दिया, अपना इस्तीफा दे दिया। विधायक दल की बैठक हुई और उसमें कह दिया कि बहुत सेवा की है, मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया।
जब मनोहर लाल मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे करके आ रहे थे, तब तक लोगों के बीच ये था कि वापस मनोहर लाल दोबारा मुख्यमंत्री बनेंगे। लोगों के बीच चर्चा ये चली कि दुष्यंत चौटाला को निपटाने के लिए ये भारतीय जनता पार्टी का कोई पैतरा है, लेकिन हुआ इसके उलट। 11 मार्च की ही देर शाम को विधायक दल की बैठक बुलाई गई और उस विधायक दल की बैठक के अंदर नाम रखा गया नायब सिंह सैनी का। नायब सिंह सैनी हरियाणा के मुख्यमंत्री हो गए। anilvij की प्रॉब्लम बड़ी यही थी एक। anilvij कहते थे कि मनोहर लाल जी के साथ वो इस्तीफा देने गए थे राजभवन और कहते थे कि मुझे एक बार भी मनोहर लाल जी ने नहीं बताया कि मैं इस्तीफा दे रहा हूं, सरकार किसकी बनेगी, मुख्यमंत्री कौन होगा, क्या वापस मैं होऊंगा, ये सारी बातें थी। और जब नायब सिंह सैनी को वजीर आलम बनाया गया, हरियाणा का मुख्यमंत्री बनाया गया, तो anilvij का विरोध हुआ। anilvij ने विरोध दर्ज करवाया और ऐसा विरोध दर्ज करवाया कि मंत्री भी नहीं बने सरकार के अंदर। कह दिया कि मेरे जूनियर थे, नहीं बनता। अब बात आ जाती है अमित शाह को हरियाणा का केंद्रीय पर्यवेक्षक बनाने के पीछे की रणनीति। दोस्तों, तीन विषय ऐसे हैं जिस पर लोगों के बीच चर्चा है, जिस पर लोग चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहली बात तो यह है उसके अंदर कि क्या anilvij, जो अंबाला कैंट के सातवीं बार विधायक बने अंबाला कैंट से, क्या anilvij कोई रोड़ा नाटकाएं इसलिए भेजा गया अमित शाह जी को? अमित शाह को क्या इसलिए केंद्रीय पर्यवेक्षक बनाकर भेजा गया कि कहीं गब्बर वहां पर कोई नया बखेड़ा ना करें? आपको मैं ध्यान दिला दूं कि हरियाणा के अंदर चुनाव डिक्लेयर होने के बाद और टिकट वितरण के दौर में anilvij ने दावा किया था कि वो भी हरियाणा के मुख्यमंत्री पद की दौड़ में हैं। लोगों ने कयास ये लगाए कि चुनाव लड़ने के लिए कहा होगा, चुनाव जीतने के लिए कहा होगा, क्योंकि बड़ी चर्चाएं थी कि कड़े मुकाबले में फंस गए थे। चुनाव हो गया तो anilvij ने फिर कहा कि मैं हरियाणा के मुख्यमंत्री पद की दौड़ में हूं, अगर पार्टी आला कमान मुझे निर्देशित करेगा, आदेशित करेगा तो मुख्यमंत्री बनूंगा। इस सबसे आगे बढ़ करके कल anilvij मिलने पहुंचे जेपी नड्डा के पास। अचानक भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और उनके दरबार में, उनके द्वार पे दस्तक दी anilvij ने। फिर चर्चाएं चल पड़ी और उसके बाद में नाम आया कि अमित भाई शाह होंगे केंद्रीय पर्यवेक्षक हरियाणा के अंदर विधायक दल की बैठक में। और इसका एक अनुमान ये लगाया गया कि क्या anilvij के जो पिछले रवैये रहे हैं, anilvij का पिछले जैसे बेबाकी से बोलना, अपनी बात को बिल्कुल अड़ करके बोलना, और उसके बाद खासकर मनोहर लाल का पार्ट वन का कार्यभार संभालना, मनोहर लाल के पार्ट टू के कार्यभार के दौरान, कार्यकाल के दौरान गब्बर की कभी रुसवाई, कभी नाराजगी, कभी गुस्सा, कभी क्षोभ, कभी क्रोध, कभी गाना, कभी गाना बजाना, ये सब चला। और उसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण रहा कि जब नायब सिंह सैनी हरियाणा के मुख्यमंत्री होने चले तो anilvij का बैठक से चले जाना, विरोध करना।
तो राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि anilvij को रोकने के लिए, anilvij कुछ ना बोल पाए उसके लिए अमित शाह। जो लोग राजनीति में इंटरेस्ट रखते हैं उनको ध्यान होगा सूरजकुंड के अंदर जो देश के गृह मंत्रियों का और डीजीपीज का सम्मेलन हुआ था, जिसके अंदर अमित शाह आए थे, anilvij बोले जा रहे थे, तो अमित शाह ने खड़े होकर टोक दिया था, बस बहुत हो गया आपका। क्योंकि अमित शाह वो बड़ा नाम है, अमित शाह वो बड़ा चेहरा है जिनके सामने कोई कुछ बोल नहीं सकता। तो एक बात तो ये हुई कि क्या anilvij के लिए अमित शाह। अब दूसरी बात आ जाती है, दूसरी बात आ जाती है कि क्या राव इंद्रजीत सिंह के लिए अमित शाह? चुनाव हो गया, गिनती हो गई, विधायक बन गए, राव इंद्रजीत सिंह का दावा शुरू हो गया कि मेरे 10 में से 9 विधायक मेरे चुन करके आए हैं। 10 में से 9 विधायक ऐसे हैं जो अहीरवाल के, जिनको टिकट अनुशंसा पर दिया गया राव इंद्रजीत सिंह की। हालांकि कंवर सिंह यादव जो महेंद्रगढ़ के विधायक हैं, उनके लिए मैं समझता हूं कि अनुशंसा राव इंद्रजीत सिंह की नहीं थी, वो भले ही बाद में अंडरस्टैंडिंग हुई हो, क्योंकि राव साहब तो रामविलास शर्मा जी के साथ थे। खैर, सरकार का जब गिनती हो गई और सरकार बनने की प्रक्रिया जब शुरू हो गई तो राव इंद्रजीत सिंह ने आंखें तरेर करके खूब कहा। आपको ध्यान होगा उनका पहला वो बयान जिसके अंदर उन्होंने मनोहर लाल खट्टर का नाम लिए बिना कहा, मनोहर लाल खट्टर का नाम लिए बिना कहा कि उन्होंने हमारे यहाँ आकर कई नेता बना दिए। और दूसरी बात, फिर दूसरी बात उनकी ये हुई कि जो 9 विधायक हैं उनकी कहीं जुगलबंदी हो रही है, कहीं इकट्ठे हो रहे हैं। उनका ये कहना, राव साहब का, राजा साहब का ये अपना बयान देना बाकायदा ऑथेंटिक उनका वर्जन है, जिसमें वो कहते हैं कि 2014 में हमने 11 के 11 जितवाए, 2019 में हमने 8 जितवाए और अब हमने 10 जितवा करके सरकार बनवाने में अपना अहम रोल निभाया है, तो फिर हमारी भागीदारी होनी चाहिए। राव इंद्रजीत ने कहा कि हमने तो अपना काम कर दिया, अब बाकी पार्टी आला कमान देखेगा। तो क्या राव इंद्रजीत सिंह के जो विधायक हैं, यदुवंशी विधायक, अहीरवाल के विधायक, कहीं वो कोई गड़बड़ ना करे, राव इंद्रजीत कोई गड़बड़ ना करे, इसलिए क्या नाम चला, इसलिए क्या अमित भाई शाह केंद्रीय पर्यवेक्षक हुए? ये दूसरा सवाल है। और जो तीसरा सवाल दोस्तों आपको बताने जा रहा हूं वो दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है। हरियाणा के मुख्यमंत्री का चेहरा आगे करके भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव लड़ा। पंचकुला के अंदर वो रैली थी जिसमें कि अमित भाई शाह ने कहा कि हमारे जो चेहरे होंगे, हमारा जो मुख, जो मुखौटा होगा, मुखौटा ही कहा जाता है, चेहरा मुखौटा एक ही बात है। उन्होंने कहा कि हम जिस चेहरे को आगे करके चुनाव लड़ रहे हैं, जो हमारा सीएम फेस है, वो नायब सिंह सैनी। नायब सिंह सैनी की पूरे हरियाणा के अंदर लगभग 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 सभी विधानसभा क्षेत्रों में उनका दौरा हुआ, उनकी सभाएं हुई। हर लोकसभा क्षेत्र में तो नायब सिंह सैनी गए, कहीं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ गए तो कहीं वो अकेले भी गए।
यानी कि हरियाणा की आधी से ज़्यादा विधानसभा सीटों पर नायब सिंह सैनी की दस्तक हुई बतौर मुख्यमंत्री चेहरा। कहा भी गया कि नायब सिंह सैनी के चेहरे पर चुनाव लड़ रहे हैं। लेकिन जो मैंने आपको वीडियो के शुरू में कहा था कि भारतीय जनता पार्टी हमेशा चौंकाने वाले निर्णय करती है। जब से अमित भाई शाह का नाम चला और उसके बाद बात आई कि जो तारीखें बदली, तारीख पर तारीख और तारीख पर तारीख, यानी कि हरियाणा के मुख्यमंत्री के पद के शपथ ग्रहण के लिए पहले 12 अक्टूबर दशहरे का दिन, उसके बाद 12 अक्टूबर के बाद फिर 15 अक्टूबर और 15 अक्टूबर के बाद फिर 17 अक्टूबर। कहा गया कि प्रधानमंत्री ने क्योंकि उसमें शामिल होना है शपथ ग्रहण में, इसलिए डेट बदली जा रही है। लेकिन प्रधानमंत्री तो 12 अक्टूबर को भी भारत में थे। प्रधानमंत्री विदेश दौरे से वापस आ गए थे और उन्होंने लाल किले पे जो रावण दहन हुआ उसके अंदर बाकायदा तीर कमान लिए हुए प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के साथ हैं। 12 तारीख को भी प्रधानमंत्री थे। तो मैं जो बता रहा था आपको कि तीन तारीख पर तारीख और तारीख पर तारीख, ये तीन तारीखें मिली, सत्रह अक्टूबर की तारीख फाइनल हुई। उससे पहले पंद्रह अक्टूबर की डेट का नाम आया, उससे पहले बारह अक्टूबर दशहरे का नाम था। भाई दीपावली और दशहरे का मिलन हो जाए, क्योंकि पिछली सरकार दीपावली के दिन बनी थी और ये सरकार शायद दशहरे के दिन बन जाए। लेकिन वो बात दोनों जो बारह और पंद्रह वाली बात थी वो रह गई और सत्रह की डेट मिल गई। और अब राजनीतिक गलियारों में मैं जो आपको बता रहा था एक चर्चा है कि भारतीय जनता पार्टी बड़े प्रयोग करती है। हालांकि नायब सिंह सैनी का नाम डिक्लेयर्ड है, उनके चेहरे पर चुनाव लड़ा गया और तमाम लोगों के बीच एक चर्चा है कि नायब सिंह सैनी हरियाणा के मुख्यमंत्री होंगे। लेकिन जो राजनीतिक गलियारों की खबरें हैं, जो इस पर नज़र रखते हैं, उनका कहना यह है कि कहीं कुछ चल तो नहीं रहा, कहीं कुछ बन या पक तो नहीं रहा। क्योंकि जिस प्रकार की हरियाणा की राजनीति चली है दोस्तों पिछले दिनों में, और उसके बाद में भारतीय जनता पार्टी का जो राजनीतिक घटनाक्रम चला करता है, उस सबको देख करके क्या राव इंद्रजीत सिंह ने कोई शर्त लगा दी हो कि अगर मैं नहीं तो फिर कोई और? क्या anilvij की तरफ से कोई बात हो? और उस सबको देखते हुए नायब सिंह सैनी जो मुख्यमंत्री, प्रोजेक्ट मुख्यमंत्री थे, प्रोजेक्टेड मुख्यमंत्री जिनका नाम था, क्या उस पर भारतीय जनता पार्टी कोई पुनर्विचार कर सकती है? ये इस समय राजनीतिक गलियारों में बड़ा चर्चा का विषय है दोस्तों। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह आ जाती है कि चर्चाएं ज़्यादा यूं गर्म हो जाती हैं, क्योंकि जो पिछले अंदाज हैं, चाहे वो हरियाणा के अंदर 2014 में मनोहर लाल जी को लाना, चाहे उसके बाद में फिर 2022, 23, 24 इन दौरान में, और चाहे उत्तर प्रदेश की बात रही हो, यानी कि उत्तर प्रदेश में एकाएक योगी आदित्यनाथ का नाम आना, राजस्थान के अंदर भजनलाल शर्मा का मुख्यमंत्री बनना, मध्य प्रदेश के अंदर मोहन यादव का आना, ये तमाम बातें इनको देखते हुए फिर राजनीतिक जो चिंता करने वाले लोग हैं, राजनीतिक चर्चाएं करने वाले लोग हैं, उनके माथे पर बल आता है कि कहीं और कोई बल तो नहीं बनेगा।
और चर्चा का विषय आज पूरे हरियाणा में यही है। हालांकि सोलह <clears throat> हालांकि अब मात्र बीच में एक दिन है, आज चौदह तारीख है, पंद्रह अक्टूबर का दिन बीच में है और सोलह अक्टूबर को भारतीय जनता पार्टी के विधायक मंडल की विधायक दल की बैठक होगी, जिसमें अमित भाई शाह और मोहन यादव दोनों मौजूद रहेंगे। क्या फैसला होगा? बड़ा सवाल ये है कि क्या नायब सिंह सैनी हरियाणा के दोबारा मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं? जो मुख्य चर्चा के अंदर है कि क्या नायब सिंह सैनी, जिनके नाम पर भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव लड़ा, उन्हीं के सर ताज सजेगा? और सबसे प्रमुख सवाल यह है कि अमित शाह को हरियाणा का केंद्रीय पर्यवेक्षक बनाए जाने के पीछे क्या बीजेपी की कोई बड़ी रणनीति है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे desh rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें desh rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।